poco के F5 डिवाइस के लिए यहाँ पे एक अनदर अपडेट आ चुका है हमारे pixel os का, जो कि एक इनिशियल अपडेट है, बट यहाँ पे ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा है क्योंकि काफ़ी कुछ चीज़ें चेंज करी गई है और यह इनिशियल होने के बावजूद भी काफ़ी चीज़ें अच्छी प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से मे भी आप इसे पसंद करोगे। लेकिन उससे पहले आपको वीडियो को पूरा चेकआउट करना पड़ेगा कि क्या कुछ इसमें कैसे देखने को मिलता है, ताकि आप डिसाइड कर पाओ इसे यूज करना है या नहीं। वीडियो इंटरेस्टिंग हो सकता है आपके लिए, तो पूरा वॉच करें और पसंद आता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। यहाँ पे आप देखोगे कि आपको Android 14 देखने को मिलता है, जहाँ पे 5 दिसंबर का सिक्योरिटी पैच है, सिल्वर कोर का कर्नल है और यहाँ पे pixel os आपको लिखा हुआ मिलता है, जहाँ पे आपको इसी का रिकवरी यूज करना है इसे फ्लैश करने के लिए, यानी Adb sideload method आपको अप्लाई करना होगा। कैसे फ्लैश कर सकते हैं उससे रिलेटेड आपको गाइड वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिस्टम के अंदर आपको मिलता है कीबोर्ड, लैंग्वेज, जेस्चर्स वगैरह, जहाँ पे सारे नॉर्मल पिक्सल वाले फीचर्स आपको मिल जाते हैं, जैसे कि डबल टैप टू चेक वगैरह, क्विक टॉर्च वगैरह, स्क्रीनशॉट वगैरह, यहाँ पे नेप बार वगैरह और बाकी अदर ऑप्शंस भी हैं। अनदर मल्टीपल में Android 14 के सारे फीचर्स आपको मिलते हैं, जो कि ऐड गेस्टर वगैरह का है, रीसेट वगैरह भी आपको यहाँ पे मिलता है। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में आपका फेस अनलॉक प्रॉपर काम करता है और यहाँ पे प्राइवेसी में वही माइक्रोफोन, कैमरा और लोकेशन वगैरह के ऑप्शन आपको मिलते हैं। यहाँ पे मैंने फेस अनलॉक को चेक कर रखा है, कोई दिक्कत नहीं आती। बस आपको इतना करना है कि फेस अनलॉक सेट करने के बाद डिवाइस को एक बार री स्टार्ट कर लेना है। बाकी यहाँ पे आपको पावर मेनू रखना है या नहीं, पावर लॉक पे वो सेट कर लेना। इनहेंस प्राइवेसी और बाकी अदर ऑप्शंस मिल जाते हैं। अनदर यहाँ पे मोर के अंदर आपको दिखाई देता है कि आपका डिवाइस इनक्रिप्टेड है, तो ये चीज़ें अच्छी है। और यहाँ पे आपको विंडो सिक्योर फ्लैग का भी ऑप्शन मिलता है इग्नोर करने का, जो कि बहुत सारे लोग इसकी डिमांड करते हैं। अनदर वॉलपेपर एंड स्टाइल, जहाँ पे आपको कुछ क्लॉक्स नए देखने को मिल जाते हैं जो कि पहले नहीं थे, तो ये नया इंप्रूवमेंट आया है जो कि अच्छा लगा मुझे। उसके बाद यहाँ पे वही वॉलपेपर, थीमिंग वगैरह, कलर्स वगैरह काफ़ी सही देखने को मिलते हैं। अनदर यहाँ पे आता है आपका डिस्प्ले। यहाँ पे अक्सर लोगों के कमेंट आते हैं एक चीज़ की poco के कस्टम रोम्स के बारे में, जो कि स्पेशली Poco F5 का है, कि यहाँ पे Android 14 पे जितने भी आ रहे हैं अपडेट सब में ऑटो ब्राइटनेस का प्रॉब्लम है। और ये चीज़ यहाँ पे मैंने भी नोटिस करी है, जहाँ पे आप देखो मैं इसे ऑन ऑफ कर रहा हूँ तो कोई भी ब्राइटनेस में अप या डाउन नहीं हो रहा, और मैं इसे डाउन करता हूँ, अप और डाउन करता हूँ, कोई भी चेंज यहाँ पे नहीं आता। मैं यहाँ पे अगर इसे जो अपने टॉर्च के सामने, लाइट के सामने कहीं पे लेके जाऊँ, ब्राइटनेस इतना ही रहता है, तो एक तरीके से मैनुअल की तरह परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पे ये चीज़ मैंने नोटिस करी है, जो कि बाकी तो कस्टमर में इतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलता, वहाँ पे काम कर जाता है बट इसमें काफ़ी हद तक रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। तो ये आपको समझो कि एज अ मैनुअल के रूप में यूज करना पड़ेगा, यानी ऑटो और मैनुअल एक ही जैसा करीब करीब रहता है। बाकी यहाँ पे नीचे आते हैं तो आपको पर ऐप रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिल जाता है, फुल स्क्रीन ऐप मिल जाता है, tap to wake up and sleep, refresh rate के ऑप्शन है, कलर के ऑप्शन है जो कि काम करते हैं। लाइव डिस्प्ले में रीडिंग मोड और कलर के ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे आइकन मैनेजर भी आपको दिया गया है। और बाकी अगर हम इधर आते हैं बैक, जहाँ पे साउंड एंड प्रोफाइल, तो यहाँ पे आपको डॉल्बी मिलता है, जो कि आप यहाँ पे आसानी से यूज में ला सकते हो, जिसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाला।
इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है क्लियर स्पीकर वगैरह। अनदर बैक की ओर आते हैं तो आपको देखने को मिल जाता है जो कि हमारा बैटरी, जहाँ पे प्रोफाइल दिया गया है और इसकी हेल्प से आप परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हो, बट डिफ़ॉल्ट काफ़ी अच्छा रहता है। अनदर यहाँ पे चार्जिंग कंट्रोल भी ऐड किया गया है फर्स्ट टाइम, क्योंकि पिक्सल में ये होता नहीं था, बट अब नया चेंज आया है, जहाँ पे आप परसेंटेज वगैरह के हिसाब से अपने चार्जिंग को कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे विजेट्स वगैरह आप अपने होम स्क्रीन पे ऐड कर सकते हो। नोटिफिकेशन के अंदर आपको वही नोटिफिकेशन हिस्ट्री वगैरह देखने को मिलेगा, लेकिन ऐप्स के अंदर एक और ऑप्शन ऐड हो चुका है जो कि पहले नहीं हुआ करता था, वो है हमारा क्लोन मोड, जहाँ पे एक एप्लीकेशन का डबल करके यूज में ला पाओगे। और ये जैसे यूज करोगे आपके दो प्रोफाइल देखने को मिलेंगे ऐप ड्रॉअर में, जो कि एक आपका है पर्सनल और एक वर्क, जहाँ पे सारे क्लोन वाले चीज़ें आपको नजर आएगी और इसे आप चाहो तो एक बार में रोक भी सकते हो और बाकी पर्सनल यहाँ पे। और सबसे बड़ा एडवांटेज जो कि Poco F5 में देखने को मिलता है हर एक Custom ROM के अंदर, वह है लाइका कैमरा का सपोर्ट होना। और ये हमारा प्रॉपर काम करता है, मैंने चेक कर रखा है, इसमें आपको कोई भी दिक्कतें नहीं आती, तो ये आसानी से आपका वर्क करेगा और सारे फीचर्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप देखो यहाँ पे मैंने कई सारे फोटोज वगैरह क्लिक किए थे, कार्य काम कर रहे हैं और वीडियो के अंदर आपका फोर के का सिक्सटी एफ पी एस सपोर्ट भी है जो देखने को मिलता है, तो कैमरे से रिलेटेड कोई शिकायत नहीं आएगी। अनदर यहाँ पे क्यूएस के अंदर Android 14 वाले सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं जो कि अच्छे से काम करते हैं। लॉक स्क्रीन के जो एनिमेशंस वगैरह है वो भी आपके अच्छे से वर्किंग रहते हैं, तो इसमें भी आपको दिक्कत नहीं आती, तो इससे रिलेटेड आपको ज़्यादा शिकायत नहीं आने वाली। रही बात परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है, क्योंकि ये इनिशियल है, तो यहाँ पे आप देखो कि बाय डिफ़ॉल्ट आपको इतने ही ऐप मिलेंगे, बाकी आप अपने ज़रूरत के हिसाब से डाल लेना। अनदर यहाँ पे अनटूटू स्कोर ओवरऑल मैं कहूँगा कि अच्छा खासा है। और ये है हमारा मल्टी, जहाँ पे आप देखो अच्छा है और सिंगल भी काफ़ी बेहतरीन गया है, क्योंकि जो Hyper OS ग्लोबल का आया था ना वहाँ पे 16 की जगह 10 था, जबकि यहाँ पे सिंगल आपका 16 रहता है। उसके बाद 100 पे डालने के बाद नॉर्मल 4,03,000 मैक्स और मिनिमम यहाँ पे 3,27,000, जो कि काफ़ी अच्छा खासा रिजल्ट है फर्स्ट अपडेट होने के बाद भी। उसके बाद यहाँ पे बैटरी ड्रॉप जो कि 44 के बाद मॉर्निंग में आता है 40, यानी फुल नाइट में 4% की बैटरी ड्रॉप गई है और स्टैंड बाई टाइमिंग रहा है हमारा 11 आवर्स 10 मिनट का, जो कि मैं कहूँ कि अच्छा है, कोई खास ज़्यादा बुरा नहीं है। उसके बाद डिवाइस आपका सर्टिफाइड, तो बैंकिंग ऐप आप यूज कर पाओगे, फोटो स्टोरेज अनलॉक मिल जाएगा, एल वन का सपोर्ट मिलेगा और यहाँ पे आप देखो कि सपोर्टेड एच डी आर टाइप आपको डॉल्बी विजन वगैरह भी देखने को मिलता है, तो इसमें भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती है जो कि आप आसानी से यहाँ पे यूज कर पाओगे। और मेरे तरफ से रोम रिकमेंडेड भी है, आप इसे ट्राई कर सकते हो, यूज में ला सकते हो, क्योंकि पिक्सल वाला पूरा फील मिलता है। कस्टमाइजेशन में थोड़े बहुत इंप्रूवमेंट भी करे गए हैं जो कि आपको अच्छे लगेंगे, क्योंकि पहले थोड़ा ज़्यादा और सिंपल होता था, अब थोड़ा और एक्स्ट्रा फीचर्स ये देता है। और डालना वही है Adb sideload method का यूज करते हुए, जिसका गाइड वीडियो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.